हेलो प्यारे बच्चों दिस इस तुशार कपूर आई वेलकम यू आल और मैं यूट्यूब और फेस्बूक चैनल मैथिकल इस वीडियो में हम एक छोटा सा और इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जाए एक पॉयंट दे रख यह एक पॉयंट दे रख है तो बोला गया इस पॉयंट का लाइन से प्रपेंडिकोर डिस्टेंज कितना होगा स्का फॉर्म्ला डिराइव करते हैं बेटा और एक कोशन करेंगे जिससे आपको अच्छे से समझा जाए घो देखते हैं बेटा अगर हमें बोला गया एक लाइन है ax plus by plus c is equal to 0 और एक point दिया हुआ P x1, y1 तो पूछा है इस P का इस लाइन से perpendicular distance क्या होगा तो बेटा एक line बना लेते हैं माल लेते हैं कुछ ऐसी line रही होगी अब ध्यान दो बेटा ये distance क्या होगा ये वो point है जहां पर state line x-axis को काट रहे है मतलब यहां पर y coordinate कितना होगा 0 तो y को 0 रग दोगे तो x कितना आ जाएगा minus c by a तो इसके coordinate के आएगे minus c by a, 0 similarly यहां पर क्या होगा x 0 होगा तो y कितना आ जाएगा minus c by b तो यह जाएगा 0, minus c by b क्या यह बात आपको समझ आ गई है बेटा की नहीं आई है बिल्कुल समझ आ गई होगी ये दो points आपको पता लगे इनको नाम करन भी कर दो इनका इसको a बोल दो इसको b बोल दो बेटा अब एक p point आपने ले लिया जिसके coordinates क्या है x1, y1 जिसके coordinates क्या है x1, y1 है अब मैंने क्या निकालना है इससे एक perpendicular distance निकालना है इसको नाम दे दिया n समझा कि बस pn निकालना में क्या होगा अब ध्यान देते है कोई दिक्कत है तो बताओ सभी अब अगर मैं बोलू कि मुझे ये निकालना है में निकालता हूं इसको area के help से area के बोलते है एरिवट ठेकल पीडी ए कितना होगा बेटा आगर आप को कुछ कोई बोले area of triangle पीडी area of triangle पीडी ए कितना होगा वह होता है half into हमकी हमकी हमकु कितना है पीडिक रेकितनी है पीडिक फिर्टा या डिस्टेंस कितना होगा कि लगाँ हम कितना होगा सी स्कएर वाए स्कुएर अधर अभगल दिस्टेंस सोलों आते अला हो माण अंडरूट में सी स्कूर वाए कड़े स्कूर अधर्या कोई दिक्कत नहीं अ अब मुझे एरिया निकालने का अगर बेटा तीनों कॉडिनेट्स पता हैं तो क्या हो जाएगा अगला एक्स तो 0 ही है तो कोई काम कहीं नहीं अगला एक्स कितना है माइनस चीवाई ए इन्टू इसका वाई माइनस दिस तो वाई माइनस दिस माइनस माइनस प्लस वाई वन प्लस सी बाई बी ये बात आपको समझा आगी है कि नहीं तो इसको सॉल कर लेते हैं कितना आगया होगा हाफ इन्टू देखो C1 बाई A तो चलो लिख लेते हैं इसको माइनस एक्स C1 बाई B माइनस एक्स वन था माइनस वाई वन C बाई A और ये कितना माइनस माइनस प्लस तो माइनस C स्क्वेर बाई A B ये आपका एरिया निकल कर आ गया है कोई दिक्कत है तो बता दो अब ये वला area और ये वला area दोनों क्या होंगे? बराबर होंगे, क्योंकि इनी दोनों triangles का area दो निकाला है, तो दोनों को equate कर देंगा, equate कर देते हैं, तो ये कितना जगा, half into, pn into, ये कितना जगा बेटा, c square है तो बाहर c ले लो, बाहर c ले ले लेते हैं, mod c आने दो, क्या दिक्कत है? a square plus b square upon a square b square, ये हो गया बेटा, is equal to half into, इसमें कुछ common आ सकता है, बेटा, एक तो minus बाहर आ गया, mod आ तो कोई दिक्कत नहीं, plus हो जाएगा, और एक c बाहर ले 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 लेते हैं, mod c, तो अंदर कितना बच गया, अब देखो, x1 by b plus y1 by a plus c by a b, कोई दिक्कत है तो बताओ, देखो बेटा, हाफ से हाफ कट गया, mod c से mod c कट गया, कोई दिक्कत, अगर मैं यहाँ पे देखू, अगर यहाँ ले ले लूँ तो कितना आएगा, a x1 plus by1 plus c upon a b, इधर कर लेते हैं, यहाँ कर लूँ, तो यहाँ पे आगया, pn into a square plus b square, और अंडरूट से a square b square बाहर आएगा, तो इसको लिख दू, mod a b is equal to, इसको अगर solve कर लेंगे, तो कितना आजएगा, a1 x, b1 y, plus c upon mod a b, इसको अलसेम कितना आएगा, a b, तो देखो, mod a b से mod a b भी cancel out हो गया, तो हमारे पास pn की value कितनी हागी, यह हमारा formula बन गया बेटा, sorry, a x1, a x1 plus by1 plus c upon under root of a square plus b square, तो यह आपका बेटा final formula बनाये, distance of a point from a line, अब ध्यान दो formula याद कैसे करना है हमें, हुआ क्या है, इस straight line की question यह थी, आप इस straight line की question में point put कर दो, x1, y1 satisfy करा दो, x की जगा x1, y की जगा y1, देखो उपर वो ही लिखा हुआ, साथ में एक mod है, divided by under root of x के coefficient का square, plus y के coefficient का square, a square plus b square, कोई दिक्कत है तो बताओ, तो formula एक बार मेरे साथ बोलेंगे सब बच्चे, अगर x1, y1 का ax plus by plus c से distance निकालना तो क्या होगा point put कर दो, ax1 plus by1 plus c का mod divided by coefficient का square, a square plus b square के under root से divide कर देंगे, तो यह है गीता का सार, यह है काम की चीज, तो अगर कोई point पता है, line पता है, दिस्टेंस निकाल लेंगे, निकाल लेंगे ना, बेटा, note करो इसको, फिर हम एक question करते हैं, फिर आपकी understanding और बढ़ जाएगे, देखो बेटा, चलो इस question को, करें find the points on y-axis, देखो, यह छुट-छुट catch पकड़ने है, y-axis पे क्या होता, x 0 होता है, तो 0, alpha मान लेंगे कुछ, whose perpendicular distance from the line this is 3, perpendicular distance भी दिया हुगा है, अब ध्यान दो बेटा, यह line दिया हुगा है, 4x-3 वा है, minus 12 is equal to 0, किस point से perpendicular distance निकालना है, मान लो कुछ 0, alpha होगा, कोई point 0, alpha होगा, तो 0, alpha का इससे perpendicular distance कितना होगा, तो perpendicular distance का formula हम जानते हैं, कितना होता है बेटा, वो होता है, यह वाला point इसमें, put कर दो, x को 0, 4 into 0, minus 3 into alpha, minus 12, का mod, ध्यान देना है, mod divided by, under root of x के coefficient का square, y के coefficient का square, और यह किसके equal given है बेटा, आमको question में देखो, 3 है, अब ध्यान देएंगे, बेटा, 9, 16, 25, 25 का under root कितना 5, 5 into 3 कितना 15, कोई दिक्कत, minus 3 alpha minus 12, mod है तो क्या हो जाएगा, plus 3 alpha plus 12, तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, plus 3 alpha plus 12, is equal to कितना बेटा, 15, हाँ है न, अब mod कैसे खुलता है, एक बार plus के साथ, एक बार minus के साथ, तो जब यह plus के साथ खुले गए, तो कितना 3 alpha plus 12, कितना, एक बार 15 आएगा, और एक बार 3 alpha plus 12, कितना बेटा, minus 15 आएगा, समझा गी यह बात की नहीं आईए, अब यहाँ से alpha कितना आ रहा है, 3 alpha is equal to कितना बेटा, 3 alpha की value यहाँ से 1 आ गई, 3 alpha is equal to minus 27, और यहाँ से alpha की value कितने आ गई, minus का 9, कोई दिक्कत, तो ऐसे कितने point हां हमारे पास, एक तो है 0,1, and 0, minus 9, यह वो दो point है बेटा, यह वो दो point है, जिन से इस line के ओपर perpendicular distance कितना आ रहा है, 3 आ रहा है, तो आपको किसरी 2 point कैसे आ गई, तो सोच लेते हैं, थोड़ा सा वैसी आपको बता देता हूँ, अगर इक graph बना रहे हो, एक्स कितना हैगा वेटा, जब y 0 होगा तो एक्स कितना रहा है, 3 और जब x 0 था तो y कितना रहा है, minus 4, तो यह जो state line कुछ ऐसी बन रही होगी, अब ध्यान दो, यह परपेंडिकुलर दिस्टेंस 3 था, दूसरा क्या है, 0, minus 9, एक यह परपेंडिकुलर दिस्टेंस 3 था, समझा कि, यह दिस्टेंस भी 3 आ गया, और यह दिस्टेंस भी हमारे पास कितना आ गया, 3 आ गया, तो ऐसे 2 पॉइंट निकल सकते हैं, जिनसे परपेंडिकुलर दिस्टेंस कितना आ जाए बेटा, 3 निकल कर आ जाए, ठीक है, समझ आ गया होगा, फॉर्मला याद करना है, प्रूफ भी अच्छे से समझना है, और इस कोशन की हेल्प से अपनी अंडरस्टेंडिंग को और बढ़ाना है, अगर आपको बच्चों है वीडियो पसंद आया है, तो लाइक, कमेंट और शेर करना ना बोले, थेंक्यू,